नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
संत जगनाड़े महाराज की तीन सौ सत्तानवेवीं जयंती के अवसर पर शहर में विविध संस्थाओं द्वारा उनका अभिवादन किया गया। उनकी जयंती पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने नंदनवन चौक पर स्थापित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर संत जगनाड़े महाराज का अभिवादन किया। तत्पश्चात NAGPUR महानगर पालिका के प्रशासनिक भवन में महापौर दयाशंकर तिवारी, अपर आयुक्त राम जोशी, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, उपायुक्त विजय देशमुख, मुख्य लेखा एवं वित्त अधिकारी विजय कोल्हे, सहायक आयुक्त डॉक्टर महेश धामेचा, स्वास्थ्य अधिकारी गजेंद्र महल्ले ने पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर पूर्व उप महापौर शेखर सावरबांधे, पूर्व नगर सेवक सागर लोखंडे, नाना झोड़े, दिलीप मेश्राम, युवा आघाड़ी विदर्भ तथा संताजी नवयुवक मंडल के पदाधिकारी सुभाष घाटे, मंगेश सातपुते, प्रवीण बावनकुले, अनिल गुजरकर, रुपेश कामले, मंगेश बरई, पंकज सावरकर, सुभाष धाबले गंधर्व, भास्कर लांजेवार, गिरीश महाजन, अनिल पेटकर, सुभाष तड़स, राकेश इखार, शुभम तड़स, संजय फटिंग, अनिल महाकालकर, हरीश महाजन, रमेश एकरे, योगेश लांजेवार, पवन महाकालकर, रुपेश हाड़के, गजानन दांडेकर, पंकज वंजारी आदि उपस्थित थे। विभागीय आयुक्तालय में संत जगनाड़े महाराज की जयंती के अवसर पर क्षेत्रीय विभागीय जांच अधिकारी शैलेंद्र मेश्राम ने उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। इस अवसर पर उपायुक्त पुनर्वास रश्मि माली, तहसीलदार अरविंद सेलुकर सहित विभागीय आयुक्तालय के अन्य अधिकारी एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे। इसी तरह जिलाधिकारी कार्यालय में भी संत जगनाड़े महाराज की जयंती पर कार्यक्रम आयोजित किया गया और उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। संत जगनाड़े महाराज की जयंती के अवसर पर जिलाधिकारी कार्यालय में उपजिलाधिकारी मिनल कलस्कर ने संत जगनाड़े महाराज की तस्वीर पर पुष्पहार अर्पण कर विनम्र अभिवादन किया। कार्यक्रम में जिलाधिकारी कार्यालय तथा अन्य कार्यालयों के अधिकारी व कर्मचारीगण बड़ी संख्या में उपस्थित थे। महावितरण के NAGPUR क्षेत्रीय निदेशक कार्यालय में संत जगनाड़े महाराज की जयंती हर्षोल्लास से मनाई गई। इस अवसर पर क्षेत्रीय निदेशक सुहास रंगारी, मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के, उप महाप्रबंधक शरद दाहेदार, अधीक्षण अभियंता हरीश गजबे, अविनाश सहारे, अजय खोबरागड़े, रुपेश देशमुख, प्रमोद खुले, सहायक महाप्रबंधक प्रदीप सातपुते, कार्यकारी अभियंता समीर शेंद्रे, वरिष्ठ प्रबंधक अशोक पोइनकर, प्रबंधक प्रवीण काटोले, अतिरिक्त कार्यकारी अभियंता मदन मानवटकर, सारिका जायसवाल, उप कार्यकारी अभियंता प्रीति फुले, उप मुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी सचिन लहाने आदि अधिकारी तथा कर्मचारीगण उपस्थित थे। संत जगनाड़े महाराज की जयंती के अवसर पर संताजी समता परिषद एवं आरटीई फाउंडेशन ने जगनाड़े चौक स्थित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया। इस अवसर पर आंखों का परीक्षण, मोतियाबिंद ऑपरेशन एवं डिजिटल एक्सरे शिविर आयोजित कर वृद्ध एवं जरूरतमंद मरीजों में निःशुल्क चश्मा वितरित किया गया।
सचिन कालबांडे ने शिविर का आयोजन किया और लगभग 600 नागरिक इससे लाभान्वित हुए। शिविर का उद्घाटन भाजपा सचिव चंद्रशेखर बावनकुले, अध्यक्ष रमेश गिरडे, विधायक कृष्णा खोपड़े, टेकचंद सावरकर, स्नातक विधायक अभिजीत वंजारी, शेखर सावरबांधे, महासचिव किशोर चन्ने, डॉक्टर गिरीश चरडे, डॉक्टर हरीश राजगिरे, सचिव निखिल भूते, महिला महासचिव अर्चना आदि मान्यवरों ने किया। इस अवसर पर पूर्व अध्यक्ष सुरेश बारई, भंडारा जिला अध्यक्ष रमेश डोकरी मारे, प्रमोद नागपुरे, विदर्भ उपाध्यक्ष राम वंजारी भोले, सचिव विठ्ठल सरोदे, रमेश शेंडे, संयुक्त सचिव रवि रागेट, एडवोकेट पवन गभाने, डॉक्टर लहाने आदि उपस्थित थे। सार्थक संस्था एनएमसी एवं दिशा फाउंडेशन के पदाधिकारियों ने इस अवसर पर आयोजित स्वास्थ्य शिविर में सेवाएं प्रदान की। संत तुकाराम महाराज के शिष्य संत शिरोमणि संताजी जगनाड़े महाराज की जयंती के अवसर पर शहर एवं जिला बहुजन समाज पार्टी के पदाधिकारियों ने संत जगनाड़े चौक नंदनवन स्थित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। बसपा जिला अध्यक्ष संदीप मेश्राम, नगर अध्यक्ष राजीव भांगे ने आदरांजलि अर्पित की। इस अवसर पर संजय लिखर, नरेंद्र शेंडे, जिला सचिव नितिन वंजारी, पूर्व पार्षद सागर लोखंडे, नगर प्रभारी शंकर थुल, महासचिव विलास मूल, नगर कोषाध्यक्ष मुकेश मेश्राम, मध्य Nagpur के अध्यक्ष प्रवीण पाटिल, दक्षिण पश्चिम के पूर्व अध्यक्ष सदानंद जामगड़े, पूर्व जिला सचिव अभय डोंगरे, हर्षवर्धन डोईफोड़े, प्रकाश फुले, विशाल कापसे सहित अन्य गणमान्य कार्यकर्ता, पदाधिकारी तथा स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। तेली समाज के आराध्य देवता श्री संत जगनाड़े महाराज की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ के पदाधिकारियों ने उन्हें आदरांजलि दी। राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ के समन्वयक शरद वानखेड़े की अध्यक्षता में जगनाड़े चौक नंदनवन स्थित महाराज की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया गया। संस्था के पदाधिकारी कार्यकर्ताओं द्वारा लगाए गए संत जगनाड़े महाराज की जय, संत जगनाड़े महाराज की जय के नारों से जगनाड़े चौक परिसर गूंज उठा। इस अवसर पर नगर सेवक नाना जोड़े तथा संस्था के कार्यकर्तागण परमेश्वर राउत, रमेश मोरे, सोनू महाजन, महेश चमाट, विठ्ठल गमे, धीरज डहाके, नकुल गमे, पिंटू शिलारे, राजू भोयर, सुनील ढेंगरे, सारंग अड़सठ, राजू लाखे, अतुल ढोबले, राजू वारजूरकर आदि उपस्थित थे। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में कर्मचारियों और शिक्षकों की पेंशन रोक दी है, लेकिन मंत्रियों और विधायकों की पेंशन जारी रखी है। शिक्षक विधायक नागो गाणार ने इस बारे में कहा कि सरकार ने शिक्षकों की पेंशन रोककर शिक्षकों को उनके अधिकारों से वंचित किया है और पेंशन से वंचित करने की अन्यायपूर्ण नीतियों के खिलाफ चल रहे संघर्ष में सभी वर्तमान तथा पूर्व विधायकों को सहयोग करने की अपील की। तमाम विधायक मैं पेंशन नहीं लूंगा ये घोषणा करे, ये आह्वान उन्होंने किया। उन्होंने खुद विधायक पेंशन न लेने की घोषणा की। इस अवसर पर राज्य परिषद विभाग के अध्यक्ष के के बाजपेयी, Nagpur शहर अध्यक्ष सुभाष गोतमारे, सुधीर वारकर, Nagpur ग्रामीण अध्यक्ष मनीषा कोलारकर, अशोक हजारे, प्राथमिक कोषाध्यक्ष राहुल शेंद्रे, जिला परिषद विभाग सुनील पाटिल, जुगल किशोर बोरकर, वासुदेव निघोट, उपाध्यक्ष अनिल डहाके, प्रमोद बोडे, मोहम्मद फैयाज, शेख सलीम, फारूक शेख, असद हयात तथा शिक्षक परिषद के कई पदाधिकारीगण उपस्थित थे।
महाराष्ट्र प्रदेश माथाड़ी ट्रांसपोर्ट और जनरल कामगार यूनियन के विदर्भ प्रदेश उपाध्यक्ष पद पर समाज सेवक तथा कामगार नेता संजय देवलीकर की नियुक्ति की गई है। उन्हें प्रदेश अध्यक्ष संजय पवार और प्रदेश उपाध्यक्ष भास्कर पराते के निर्देश पर सोनू वर्मा के हस्ते नियुक्त पत्र प्रदान किया गया। इस नियुक्ति के लिए समाज सेवक देवलीकर ने कहा कि यूनियन के अध्यक्ष और पदाधिकारियों ने जो ज़िम्मेदारी दी है, उसे मैं बड़े अच्छे तरीके से निभाकर कामगारों के हित के लिए पूरा प्रयास करूँगा और कामगारों को अवश्य न्याय दिलाऊँगा। उन्होंने इस नियुक्ति के लिए प्रदेश अध्यक्ष संजय पवार, भास्कर पराते, महाराष्ट्र प्रदेश माथाड़ी ट्रांसपोर्ट और जनरल कामगार यूनियन के प्रदेश उपाध्यक्ष सोनू वर्मा, महाराष्ट्र प्रदेश माथाड़ी ट्रांसपोर्ट और जनरल कामगार यूनियन के विदर्भ प्रदेश अध्यक्ष निरंजन देशमुख और पदाधिकारियों और यूनियन के वरिष्ठ पदाधिकारियों का आभार माना। इस अवसर पर विदर्भ प्रदेश अध्यक्ष गजानन खापरे, अनिल खालगुने, सुरेश किटाड़ीकर, विजय पौनीकर, रमेश बांधेकर, लक्ष्मण पांडे, यश पांडे, रजत बोकड़े, प्रवीण शिरपुरकर, रुपेश निमजे, रजत पराते, पुष्पा किटाड़ीकर आदि उपस्थित थे। आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रमों के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा रविवार 12 दिसंबर को सुबह साढ़े छह बजे केंद्र परिसर में लोकप्रिय प्रातःकालीन संगीत सभा ब्रह्मनाथ का आयोजन किया गया है। इस आयोजन में इंदौर, मध्य प्रदेश के सुप्रसिद्ध संगीतकार एवं संगीत संयोजक सचिन पटवर्धन द्वारा स्पेनिश वीणा वादन की प्रस्तुति होगी। सचिन पटवर्धन दरअसल संगीतकारों के परिवार से है। उन्होंने संगीत वाद्यों, सरोद, स्पेनिश गिटार को सीखना बचपन से ही प्रारंभ कर दिया था। उन्होंने संगीत वाद्यों का औपचारिक प्रशिक्षण नौ वर्ष की आयु में अपने पिता प्रसिद्ध वायोलिन वादक मनोहर पटवर्धन एवं चाचा प्रसिद्ध सितार वादक विजय पटवर्धन के मार्गदर्शन में प्राप्त किया। उन्होंने गुरु शिष्य परंपरा के अंतर्गत सुप्रसिद्ध सरोद वादक पद्म विभूषण उस्ताद अमजद अली खान से प्रशिक्षण प्राप्त किया है। उन्होंने संगीत की शिक्षा के साथ अपनी पढ़ाई को भी आगे बढ़ाया। सचिन पटवर्धन विज्ञान में स्नातक है एवं उन्होंने एमबीए भी किया है। सचिन पटवर्धन हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत को स्पेनिश वीणा पर बड़ी बखूबी से प्रस्तुत करते हैं, जो कि उन्होंने स्वयं तैयार की है। स्पेनिश वीणा वास्तव में इलेक्ट्रिक गिटार का एक संशोधित संस्करण है। सचिन पटवर्धन ने देश विदेश में कई स्थानों में अपनी प्रस्तुति दी है। पूजनीय ब्रह्मलीन सदगुरु स्वामी शिव भजन की प्रेरणा से स्वामी नारायण भजन महाराज के जन्मोत्सव के उपलक्ष्य पूजा समाधा आश्रम सिंधी सोशल फोरम की ओर से सिंधी समाज के तलाकशुदा, विधवा, विधुर या अविवाहित युवक युवतियों का परिचय सम्मेलन रविवार 30 जनवरी 2022 को सुबह 10 बजे से पूज्य समाधा आश्रम जरीपटका में आयोजन किया जा रहा है। सहभागियों का आयु वर्ग 35 से 45 वर्ष के भीतर होना चाहिए। इस सम्मेलन के बारे में संबंधित जानकारी आयोजक चंद्र कुमार टेकचंदानी और मोहन वंजानी से प्राप्त की जा सकती है। चंद्र कुमार टेकचंदानी के अनुसार आवेदन फॉर्म भरने की अंतिम तारीख 15 जनवरी है। पूज्य समाधा आश्रम के Shankarlal Ranglani, Darshanlal Kukreja, Sindhi social forum KPT द्वारा समाधा आश्रम के सेवाधारी सिंधी सोशल फोरम के सदस्यगण इस सम्मेलन के सफल आयोजन के लिए प्रयास कर रहे हैं।
आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इस तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुधवार को छह प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और चालीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने सैंतालीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। टीम के सदस्यों ने मनपा के टीकाकरण अभियान के संबंध में नियमों की जानकारी देते हुए नागरिकों से कहा कि टीकाकरण कराने वालों को ही प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा वे कार्रवाई के भागी होंगे। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देश के अनुसार तथा उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में जोन सर्च टीमों द्वारा ये अभियान चलाया गया है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बगैर मास्क के घूमने वाले 26 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार तेरह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने बयालीस हजार एक सौ तिरासी नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक एक करोड़ चौरानवे लाख रुपए से अधिक राशि का जुर्माना वसूला है। शहर में मामले कम जरूर हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अब भी टला नहीं है। अभी भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी बनाए रखने और मास्क पहनने जैसे नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं। बुधवार को मनपा के उपद्रव खोजी दल ने धर्मपेट जोन के अंतर्गत 10, हनुमान नगर जोन के अंतर्गत एक, नेहरू नगर जोन के अंतर्गत दो, गांधीबाग जोन के अंतर्गत पाँच, सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत एक, लकड़गंज जोन के अंतर्गत एक, आशीनगर जोन के अंतर्गत एक और मंगलवारी जोन के अंतर्गत पाँच नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की है। भारत के संविधान निर्माता महामानव भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड की टीम ने उन्हें भावभीनी आदरांजलि अर्पित। वेकोली मुख्यालय में आयोजित इस समारोह में CMD Manoj Kumar, doctor Sanjay Kumar, Ajit Kumar Chaudhary, RP Shukla, Amit Kumar Srivastava तथा कल्याण मंडल सदस्य कामेश्वर राय विभागाध्यक्ष प्रमुखता से उपस्थित थे। कंपनी के सभी क्षेत्रीय कार्यालयों में भी बाबा साहब को श्रद्धांजलि अर्पित की गई।
भारतीय कला रंगमंच झाड़ी पट्टी एक ऐसी कला संस्कृति है जहां से बॉलीवुड के कई दिग्गज कलाकारों ने अपने करियर की शुरुआत की। झाड़ी पट्टी के एक ऐसे ही एक कलाकार के जीवन पर आधारित हॉरर फिल्म I am भांड का निर्माण किया गया। इस फिल्म को Nagpur के K R film production Salim Sheikh और पठान प्रोडक्शन के मोहम्मद हसन पठान ने संयुक्त तरीके से प्रोड्यूस किया है। ये film YouTube channel Pathans production पर रिलीज की जा चुकी है। Nagpur के नए उभरते कलाकारों को इस फिल्म में अपनी कला का प्रदर्शन करने का मौका दिया गया। इस फिल्म का मुख्य संदेश बुराई पर अच्छाई की जीत है। महाराष्ट्र विधान परिषद की Nagpur के स्थानीय निकाय निर्वाचन क्षेत्र की रिक्त हो रही सीट के लिए कल मतदान होना है। इस मतदान के लिए जिला निर्वाचन यंत्रणा पूरी तरह से तैयार और सक्षम है। जिला निर्वाचन अधिकारी एवं कलेक्टर आर विमला ने बुधवार को चुनावी व्यवस्था की समीक्षा की। उन्होंने मतदान प्रक्रिया और उसके बाद की व्यवस्था पर चर्चा करने के लिए वरिष्ठ अधिकारियों की एक बैठक बुलाई। वोटों की गिनती बचत भवन में होगी। मतदान के पश्चात मतपेटियां बचत भवन स्थित एक विशेष कमरे में रखी जाएगी। पुलिस विभाग के अधिकारियों ने सुरक्षा की दृष्टि से जिला कलेक्टर की मौजूदगी में बचत भवन परिसर का निरीक्षण किया। Nagpur शहर समेत जिले में कुल पंद्रह मतदान केंद्र हैं और मतदाताओं की संख्या भी अधिक है। इस निर्वाचन क्षेत्र में महानगर पालिका के अंतर्गत 155, जिला परिषद के अंतर्गत इकहत्तर और नगर परिषद और नगर पंचायत के अंतर्गत तीन सौ चौंतीस मतदाता हैं। भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार चंद्रशेखर कृष्णराव बावनकुले, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उम्मीदवार रविंद्र प्रभाकर भोयर और निर्दलीय उम्मीदवार मंगेश सुधाकर देशमुख मैदान में उतरे हैं। चौदह दिसंबर को नतीजे सामने आएंगे। चूंकि सभी मतदान केंद्र तमाम तहसील कार्यालयों के आसपास है, इसलिए मतदान के दिन तहसील कार्यालय Nagpur शहर, Nagpur ग्रामीण तहसील कार्यालय, तहसील कार्यालय नरखेड़, काटोल, रामटेक, उमरेड, मौदा, पारशिवनी के सेतु केंद्र बंद रहेंगे। स्फीहा देश का एक पंजीकृत गैर सरकारी संगठन है जो पर्यावरण संरक्षण और दुनिया भर में सहयोगियों के साथ इस दिशा में जागरूकता फैलाने का काम कर रहा है। 2006 से ये संस्था बच्चों के लिए ड्राइंग और पेंटिंग प्रतियोगिता आयोजित कर रही है। हाल ही में स्फीहा ने अपनी सोलहवीं अंतर्राष्ट्रीय ड्राइंग और पेंटिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया, जिसमें 5000 से अधिक बच्चों ने भाग लिया। यह आयोजन चार महाद्वीपों में फैले दुनिया भर के 215 से अधिक स्थानों पर आयोजित किया गया, जिसकी निगरानी स्फीहा स्वयंसेवकों द्वारा की गई। इस प्रकार की ड्राइंग और पेंटिंग प्रतियोगिता बच्चों में उचित कौशल विकसित करने, लिखने, पढ़ने, रचनात्मकता और आत्मसम्मान बढ़ाने में मदद करता है। ये बच्चों के लिए अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का एक शानदार तरीका भी है और जब अभिव्यक्तियों को पर्यावरण चेतना के साथ जोड़ा जाता है तो ये जादू पैदा करता है। इस वर्ष चार आयु वर्ग की श्रेणियां रखी गई थी और विभिन्न विषय बताए गए थे। श्रेणी एक में तीन वर्ष की आयु तक के छोटे बच्चों को पर्यावरण से संबंधित कोई भी चित्र निकालना था। श्रेणी दो में कक्षा पांचवी तक के विद्यार्थियों को जल संरक्षण, हरियाली से खुशहाली संबंधित चित्र निकालना था। श्रेणी तीन में कक्षा छठवीं से आठवीं के विद्यार्थियों को पर्यावरणीय स्थिरता में नवाचार, प्रदूषण स्वास्थ्य के लिए खतरा है, इन विषयों पर चित्र निकालना था।
इंडियन आइडल मराठी के ग्रैंड प्रीमियर में Nagpur के प्रतिभाशाली कलाकार कैवल्य केजकर का प्यारा सा गाना सुनने को मिलेगा। ये कार्यक्रम सोनी मराठी चैनल पर सोमवार व मंगलवार रात 9 बजे प्रसारित होगा। सोनी मराठी चैनल पर शुरू हुए इंडियन आइडल मराठी को फैंस का बहुत प्यार मिल रहा है। ऑडिशन राउंड में पूरे महाराष्ट्र से कई प्रतियोगिताओं ने भाग लिया और अब उनमें से कुछ ही थिएटर राउंड के लिए चुने गए हैं। जज अजय अतुल और बेला शेंडे के लिए ये तय करना मुश्किल हो गया है कि किसे चुनना है। ऑडिशन राउंड में एक से बढ़कर एक कंटेस्टेंट ने अपनी दमदार आवाज से परीक्षार्थियों के मन में अपनी छाप छोड़ी। Nagpur के प्रतिभाशाली कलाकार कैवल्य केसकर ने इंडियन आइडल मराठी के पहले एपिसोड में अपना नाम बनाया। भले ही उनके घर में हालात ठीक नहीं थे, लेकिन ऑडिशन राउंड पर काबू पाने के बाद थिएटर राउंड में बेहतरीन प्रदर्शन कर उन्होंने गोल्डन माइक हासिल किया। जब उनके माता-पिता का स्वास्थ्य ठीक नहीं था और उन्हें उनके स्वास्थ्य की चिंता थी, तो उन्होंने इंडियन आइडल मराठी के भव्य प्रीमियर पर हंगामा कर परीक्षार्थियों के मन में धूम मचा दी। कैवल्य के गीत को परीक्षकों ने खूब सराहा और उन्हें ढेर सारी शुभकामनाएं दी। Nagpur महानगर पालिका के अतिक्रमण रोधी दस्ते ने हाल ही में शहर में चार जगहों से अतिक्रमण हटाया। मनपा के दस्ते ने बैंक ऑफ महाराष्ट्र सीताबर्डी के निकट मेट्रो रेलवे स्टेशन पर फुटपाथ पर बनाए गए टी स्टॉल और ढाबे जैसे अतिक्रमण हटा दिए और सड़क को पूरी तरह साफ कर दिया। बाद में दस्ता पंडित मालवीय रोड पर अतिक्रमण की हुई जमीन पर बनाई गई साइकिल की दुकान पर कार्रवाई की और दुकानों को हटा दिया गया। इस दुकान के चलते यहाँ पर हमेशा ट्रैफिक जाम रहता है। इस कार्रवाई में मनपा दस्ते ने एक दर्जन से अधिक साइकिल जब्त की है। एक अन्य मामले में मनपा टीम के सदस्यों ने अजनी मेट्रो रेलवे स्टेशन के पास सड़क के दोनों ओर की संरचनाओं और चाय के स्टॉलों को हटा दिया। दस्ते ने दो ट्रकों में लादकर सामग्री जब्त की। तीसरे मामले में दस्ते ने मदन शालिक वर्मा द्वारा बनाए गए एक ढांचे को तोड़ दिया। गांधीबाग जोन के अंतर्गत लोधीपुरा इलाके में सड़क चौड़ीकरण के कार्य में इस अतिक्रमण के चलते कई रुकावटें आ रही थी। अतिक्रमणकारियों ने मनपा दल के सदस्यों के साथ गाली गलौज, हाथापाई और मारपीट की। इसलिए गणेशपेठ थाने से एनएमसी दस्ते की मदद के लिए पुलिसकर्मियों को आना पड़ा और तभी स्थिति नियंत्रण में आ सकी। People to people society Nagpur द्वारा संचालित लर्निंग क्लब में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि महापरिनिर्वाण दिन के अवसर पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस कार्यक्रम के दौरान संस्था के पदाधिकारी अनुश्री खोबरागड़े, श्रवण मित्रा मुख्य रूप से उपस्थित थे। पीली नदी स्थित लर्निंग क्लब के पदाधिकारियों और अनुश्री खोबरागड़े ने उपस्थित व्यक्तियों का मार्गदर्शन किया और बाबा साहब के जीवन पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम का आयोजन अर्पिता मित्रा और संस्था के विद्यार्थियों ने किया।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।